सभी दोस्तों को जय हिंद, वंदे मातरम। तो दोस्तों BSF ट्रेड्समैन का फिजिकल 22 मई से शुरू है। दोस्तों आपका फिजिकल 22 मई से लेकर जुलाई तक किसी भी डेट में है। तो आज आप लोगों के लिए एक बड़ी जानकारी लेकर आए हैं कि फिजिकल कैसे पास करें। मतलब फिजिकल में यदि पास करना है आपको, रनिंग में, चेस्ट में, डॉक्यूमेंट में, तो इस वीडियो को कंप्लीट देख लीजिए। और फिजिकल में आप लोगों को एक गलती बिल्कुल भी नहीं करना है जो इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं। ये हमारा फिजिकल से रिलेटेड, मतलब फिजिकल के लिए इंफॉर्मेशन का ये लास्ट वीडियो है। इसमें जो आपके BSF ट्रेड्समैन के फिजिकल सेंटर पर आपसे जो गलती होगा और जिसके कारण आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा, वह गलती मैं आज आप लोगों को बताने वाला हूं कि इससे सावधान रहने वाला है। नहीं तो भाई BSF के अधिकारी जानते रहते हैं, ढूंढते रहते हैं कि कौन स्टूडेंट ये गलती करे और उन्हें हम रिजेक्ट कर दे। समझ गए दोस्तों, क्योंकि बच्चे काफी हैं, सीट कम है और फिजिकल में सबसे ज्यादा बच्चे पास होंगे, तो इसके लिए तो कुछ ना कुछ रिजेक्ट का कारण बनना चाहिए। समझ गए दोस्तों। तो अपना भाषा में आज हम आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम आप लोगों को बता दें कि BSF ट्रेड्समैन के फिजिकल में जब पिछले बार हम गए थे, हाइट ठीक, चेस्ट ठीक, रनिंग ठीक, क्या हुआ भाई? तो सर हाइट में रिजेक्ट कर दिया। क्या हुआ भाई? तो चेस्ट में रिजेक्ट कर दिया। क्या हुआ भाई? तो सर रनिंग नहीं कर पाए। सर घर पे बहुत अच्छा रनिंग करते थे, लेकिन यहाँ आके रनिंग नहीं कर पाए, थोड़ा सा रह गया, बस दस सेकेंड और रहता तो हम पार कर जाते, इतना दूरी रह गया, उतना दूरी। तो ये सब बहानाबाजी छोड़ दीजिए, समझ गए। और इस वीडियो कंप्लीट देख लीजिए। चैनल पे नए हैं तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और 22 मई से फिजिकल की पल पल की जानकारी इस चैनल पर दी जाएगी। साथ में आप लोगों को BSF ट्रेड्समैन बारह सौ चौरासी का ऑनलाइन क्लास भी इसी चैनल पर चलेगा लाइव, समझ गए। और कहीं आप लोगों को पैसा खर्च नहीं करना है क्लास के पीछे, नहीं तो यहाँ पर यूट्यूब पे लूटने वाले बैठे हैं, वो ढूंढते रहते हैं। यूट्यूब पे कहावत है, जाल बिछाओ दाना डालो चिड़िया आएगी फंसेगी, वही बात है। दाना डालता है, जाल बिछाता है, चिड़िया आके फंसेगी। आप लोगों ने देखा होगा यूट्यूब पर बहुत सारे ऐसे चैनल हैं जो आपको इन्फॉर्मेशन के बहाने बार बार अपने वीडियो में वह अपने बैच का प्रचार करेगा, ले लो ले लो, ये बैच ले लो, वो बैच ले लो, ये बैच ले लो, वो आपको ठगता है, समझ गए। जो मेहनत जिसका मतलब कि समझ लीजिए जो अच्छा चीज होता है, आप लोगों को पता है कि जो अच्छा चीज होता है जो गुणवान व्यक्ति होते हैं वह शांत खड़े होते हैं। दोस्तों मैं आप लोगों को आज तक कभी ना मैं कोई क्लास बेचा हूं ना कोई क्लास दिया हूं। भाई जिसको पढ़ना है, इच्छा है, तो BSF tradesman का क्लास इस चैनल पर पीछे भी चला है और इस भर्ती का भी चलेगा, बस आ जाना। लेकिन हाँ, फिजिकल पास कर लो। अब चलिए फिजिकल में आप लोगों को रनिंग, तो देखिए दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पर कमेंट करते हैं कि भाई पहले हमारा ये था, मतलब पहले एग्जाम था, लेकिन अचानक सा रनिंग आ गया, कंप्लीट रनिंग नहीं कर पाए, तैयारी नहीं कर पाए, क्योंकि रनिंग पाँच किलोमीटर है, चौबीस मिनट में क्या होगा। दोस्तों होगा कुछ नहीं। जब आप लोग रनिंग ट्रैक पर उतरिएगा तो डरने की कोई बात नहीं। अरे ये भर्ती है तो अगर आगे वाली तो भर्ती है, आ, इससे आगे वाली तो भर्ती है, कोई आपको तो कुछ करने नहीं रहा है जो डरने की बात है। बेधड़क रनिंग को ठीक तरीके से करना है। पहला राउंड कान खोल के सुन लीजिए, धीमी गति, थोड़ा धीमी गति से थोड़ा हल्का गति बढ़ाना है। दूसरा राउंड फिर मतलब ग्राउंड के हिसाब से देख लीजिएगा कि आपको तीन चक्कर लगाना है कि चार चक्कर लगाना है कि पांच चक्कर। प्रत्येक चक्कर में स्पीड को आगे की तरफ खींचना है, मतलब स्पीड बढ़ाना है, एसिलेटर लेना है। जब लास्ट राउंड आ जाए, लास्ट समय बच जाए, उसमें पूरा एसिलेटर जिस तरह हम लोग बाइक का लेते हैं कि आज भाई पूरा स्पीड में चलाएंगे, उसी तरह पूरा स्पीड अपने आप को ले लेना है, आर या पार, टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना है। समझ गए दोस्तों? तो रनिंग ऐसे करना है। रनिंग में देखिए, रनिंग में स्टूडेंट जो छटते हैं छटते हैं, लेकिन हम आप लोगों की चीज बताते हैं, फिजिकल सेंटर पर दो बार हाइट चेस्ट होगा। शुरू में आपका हाइट मापेगा, समझ गए, यदि एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर से कम रहेगा तो वहीं पर रिजेक्ट कर दिया जाएगा, मतलब कि आपको बैठा दिया जाएगा बाहर, जो भाई आपका हाइट कम है चलो साइड हो जाओ। और यहाँ पर बहुत कम बच्चों को हाइट में रिजेक्ट करेगा, लेकिन इस भर्ती में जो हाइट में, इस भर्ती में जो रिजेक्ट होने वालों की संख्या रहेगी वह रहेगा चेस्ट में और रनिंग में। एक नंबर रहेगा चेस्ट और दो नंबर रहेगा रनिंग, क्योंकि डॉक्यूमेंट चेक है नहीं, केवल आपका एडमिट कार्ड, आधार कार्ड उसको देखना है बस। समझ गए दोस्तों? तो चेस्ट में क्या करना है, आप लोग जब फिजिकल में जाइएगा, फिजिकल सेंटर में, तो अपने साथ अंगूर, केला, सेब जो भी है फल, ड्राई फ्रूट ले लीजिएगा, बिस्किट ले लीजिएगा, समझ गए, ताकि जब आप रनिंग पास कर ले तो आपको आधा एक घंटा समय देता है कि भाई आपका हाइट चेस्ट दोबारा होगा, थोड़ा देर आराम कर लो, उस बीच में खाना खाने का मौका मिलेगा। या तो आप कैंटीन से खा सकते हैं, BSF के कैंटीन से, जहां पर आपको पैसा लगेगा, समझ गए, या आप अपने ले जा द्वारा जो ले जाएंगे वह, दोनों में से खाना भरपूर खाइएगा, क्योंकि आपका चेस्ट दोबारा होगा। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, वह नहीं खाते हैं, मतलब कि वो सोच, सोचता है कि चलो क्या खाएंगे, बाहर खा लेंगे, यहाँ ये वो है। लेकिन क्या होता है कि जब उनका चेस्ट मापता है, तो दोस्तों आप लोग एक चीज ध्यान से सुन लीजिए, सुबह में जाइएगा, प्रोसेस होगा, यहाँ बैठेगा वहां बैठेगा, चेस्ट नंबर देगा, ये देगा वो देगा। आप लोग ध्यान से इस वीडियो को देख लीजिए और समझ लीजिए।
भूखे पेट। सुबह में आप कितना चार बजे लाइन में लगेगा, कौन सा दुकान खुला रहेगा किसी भी फिजिकल, बहुत होगा तो बिस्किट आप खाइए, खा सकते हैं, रात में केला लीजिएगा खा सकते हैं। लेकिन भाई हमारे शरीर को भरपूर भोजन जिस रोज चाहिए, तो उस दिन यदि कम भोजन दीजिएगा तो कैसे काम चलेगा। लेकिन देखिए जरूरी है, सेंटर पे ऐसा करना पड़ता है, आप बैठ के तो खाना खा नहीं सकते हैं। आप जब जाइएगा आपका रनिंग होगा तो रनिंग होगा तो शरीर तो लूज होगा ही, क्योंकि आप लोगों को पता है जब आप शरीर रनिंग करते हो पाँच किलोमीटर चौबीस मिनट में या पच्चीस मिनट में या चौबीस मिनट में, तो आपका शरीर थोड़ा लूज होगा, चेस्ट ढीला होगा। और फिर जो आपका चेस्ट लेगा, जहां पर आपका पचहत्तर से अस्सी है वहां पर आपका कितना आ जाएगा, चौहत्तर से उनासी, तिहत्तर से कितना आ जाएगा, समझ गए, छिहत्तर, तो ऐसे आ जाएगा चेस्ट। इसीलिए आप लोग जब आपको रनिंग के बाद समय मिले, थोड़ा सा भी समय मिले, तो आप जो भी लेकर गए हैं नाश्ता उस्ता जो भी भरपेट खाइएगा, या कैंटीन में आपको बोलेगा खाने के लिए तो कैंटीन में भरपेट खा लीजिएगा, ताकि आपको वहां पर चेस्ट में कमी ना हो। और सबसे ज्यादा बच्चा चेस्ट में गलती करता है, वह ठीक तरीके से फुला नहीं पाता है, जिसके कारण BSF ट्रेड्समैन में रिजल्ट रिजेक्ट करता है। और देख लीजिएगा, मैं अभी भी बोल रहा हूं, जब हम फिजिकल ग्राउंड पे जाएंगे, इसी चैनल पर वीडियो बनाएंगे, तो आप लोग देखिएगा चेस्ट वाले सबसे ज्यादा बच्चा होगा, चेस्ट में सबसे ज्यादा बच्चा रिजेक्ट होगा जिसका चेस्ट कम है भाई। तो डेली पुशअप करो, रोज पुशअप करो, केला खाओ, अंडा खाओ, जो यदि मांस मछली खाते तो खाओ। और देखो आपका जो चेस्ट है निपल से नीचे यहां से मापेगा, हम पिछले वीडियो में दिखा दिए हैं भाई, समझ गए। तो इसीलिए रोज पुशअप कीजिए जिसका आगे फिजिकल है। और यही जानकारी हम आप लोगों को देना चाहते थे, ये लास्ट वीडियो है कि हम बता दिए, क्योंकि अब सीधा फिजिकल सेंटर से वीडियो बनाएंगे। डॉक्यूमेंट का बना दिए हैं, हाइट क्या लगेगा, चेस्ट क्या लगेगा, सब कुछ का वीडियो हम बनाकर इस चैनल पर अपलोड कर दिए हैं। शायद कोई ऐसा स्टूडेंट होगा जो हमारा सब वीडियो नहीं देखा होगा। रनिंग कैसे होता है, आप पॉपुलर वीडियो में जाकर क्लिक कीजिए तो रनिंग का भी वीडियो मिल जाएगा, समझ गए दोस्तों। तो धैर्य बनाकर जाना है, डरना नहीं है। BSF ट्रेड्समैन के फिजिकल में आप लोग फिजिकल पास करके आइए और इसी चैनल पर क्लास चलेगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल पे नहीं है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। जय हिंद, वंदे मातरम।